माँ माँ, कहाँ हो तुम? बड़ी भूख लगी है, जल्दी से खाना दे दो। माँ, सुनो तो सही। दिव्या बस स्कूल से घर पहुँची ही थी और अपनी माँ से खाना मांग रही थी। बेटा, ये क्या तरीका हुआ खाना मांगने का? पहले हाथ मुंह तो धो लो, पराठे सब्जी तैयार है। दिव्या ने स्कूल बैग बिस्तर पर रखा और हाथ मुंह धोने चली गई। दिव्या सरकारी स्कूल में कक्षा सात में पढ़ती थी। सुबह नौ से चार स्कूल और फिर रोज़ आधे रास्ते से ही भूख भूख चिल्लाना उसका रोज़ का काम था। दिव्या हाथ मुंह धोकर जैसे ही आई, माँ ने खाना परोस दिया। खाना खाते खाते दिव्या कहने लगी, माँ, आज स्कूल में एक लेडी डॉक्टर आई थी। बहुत ही प्यारी आवाज़ थी उनकी। ऐसा लग रहा था मानो बस उन्हें ही सुनते रहो। लेडी डॉक्टर क्यों? आज उन्होंने हमें उम्र में आना और पीरियड्स, मासिक धर्म के बारे में समझाया। दिव्या ने अपनी माँ से कहा। ये सुनकर माँ बोली, हाँ, ये तो अच्छी बात है ना। और वैसे भी तुम्हारा स्कूल सिर्फ लड़कियों का है और सभी के घर में ऐसे मुद्दों पर बातें बहुत ही कम होती हैं। अगर तुम्हें कभी कुछ लगे कि पूछना चाहिए तो बेझिझक होकर पूछना, शर्माना मत, समझी? अरे माँ, मुझे कहाँ अभी पीरियड्स शुरू हुए हैं, दिव्या बोली। ऐसी बात नहीं है, और तुम अब सातवीं में हो, इस साल या अगले साल तक हो ही जाएंगे, माँ ने कहा। दिव्या पढ़ने में बहुत होशियार थी, हमेशा दूसरा या तीसरा स्थान आता था। घर में सभी की लाडली और अकेली भी, समझदार भी और उतनी ही सुलझी हुई भी। सातवीं और आठवीं कक्षा उसने बड़े ही अच्छे मार्क्स से पास कर ली। नाइन्थ क्लास में भी वो पहली ही आई। माँ बाप को बड़ी खुशी हुई, पर उसकी माँ को एकमात्र चिंता सता रही थी। उसने दिव्या के पापा को सीधे तौर पर तो नहीं, बस इतना कह दिया कि दिव्या को फैमिली डॉक्टर को एक बार दिखाना चाहती हूँ। उसके पापा ने बिना कुछ पूछे कहा, ठीक है, तुम अपॉइंटमेंट ले लो, कब चलना है बता देना। चार पाँच दिन बाद ये डॉक्टर के पास गए। उन्होंने डॉक्टर को सारी बात बताई। डॉक्टर ने कहा कि इसमें चिंता करने वाली कोई बात नहीं है। किसी किसी को पीरियड्स जल्दी आ जाते हैं और किसी को पीरियड्स देर से आते हैं। सोलह साल की उम्र तक पीरियड्स आ ही जाते हैं। दिव्या ने दसवीं भी पास कर ली, पर उसे अभी भी पीरियड्स नहीं आए। अब तो उसके माँ बाप की चिंता और बढ़ गई। उन्होंने एक गायनाकोलॉजिस्ट को दिखाना ठीक समझा। वो गायनाकोलॉजिस्ट के पास आ गए और दिव्या की सोनोग्राफी की गई। रिपोर्ट में पता चला कि दिव्या की जन्म से ही गर्भाशय नहीं है। ये जानकर माँ को तो कुछ सूझ ही नहीं रहा था कि क्या बोले। डॉक्टर ने कहा, बहुत ही कम केसेस ऐसे होते हैं कि लड़की को जन्म से गर्भाशय ना हो। इससे ज़्यादा कुछ शरीर पर फर्क तो नहीं पड़ेगा, बस दिव्या कभी माँ नहीं बन सकती। वो खुद किसी बच्चे को जन्म नहीं दे सकती।
दिव्या को भी थोड़ी कल्पना मिल ही गई थी कि वो कभी भी माँ नहीं बन सकती। माँ बाप दिन रात सोचते थे कि कैसे इसकी शादी होगी और कौन करेगा इससे शादी। अब दिव्या वकालत करने लगी थी। वो जहाँ प्रैक्टिस कर रही थी, वहीं उसी के साथ एक लड़का जिसका नाम निखिल था, वो दिव्या को मन ही मन बहुत पसंद करता था, पर उसे दिव्या के मन में उसके लिए क्या है ये भी जानना तो ज़रूरी था। दिव्या देखने में बहुत सुंदर थी, लंबे सीधे बाल, काली काली आंखें, सीधी नाक, गुलाबी होठ, कोई भी उसके प्यार में पड़ जाए, पर कमी एक ही चीज़ की कि उसे गर्भाशय नहीं था। दिव्या को जीवन से ज़्यादा उम्मीद नहीं थी, उसे एक अच्छा वकील बनना था। किसी के प्यार में पड़ जाना और जब इंसान को पता चलेगा कि उसे जन्म से गर्भाशय ही नहीं है तो क्या वो उसे प्यार करेगा? क्या वो उससे शादी करेगा? ये सब सोचकर दिव्या ने बस अपने करियर पर ही ध्यान देने की सोची। प्रैक्टिस भी पूरी होने को थी, बस एक ही महीना रह गया था। आज उनके ग्रुप के सभी लोगों ने सोचा कि आज सब लोग एक साथ मिलेंगे। निखिल ने तो सोच ही रखा था कि आज दिव्या को अपने दिल की बात बताकर ही रहेगा। तभी अचानक वहां पर दिव्या आ जाती है। निखिल उससे पूछने लगा कि अब जब प्रैक्टिस पूरी हो जाएगी तो आगे क्या सोच रखा है, कैरियर ही करना है या शादी के बारे में भी कुछ सोचा है? ये सब बोलते बोलते तभी निखिल बोला, दिव्या मुझे तुमसे एक बात कहनी थी। हाँ बोलो ना। दिव्या मुझे नहीं पता तुम मेरे बारे में क्या सोचती हो, पर मैं तुम्हें पसंद करता हूँ, तुमसे प्यार करता हूँ। आज बहुत हिम्मत जुटाकर तुमसे ये सब कहा है। निखिल बुरा मत मानना, लेकिन मैंने कभी इस बारे में सोचा ही नहीं। तुम ही नहीं, कोई और भी होता तो शायद मेरा जवाब यही होता। मैं सिर्फ अपने करियर के बारे में सोच रही हूँ। मेरे मम्मी पापा का मैं ही तो एक सहारा हूँ। मेरे सपने बहुत अलग हैं, मुझे इस बंधन में नहीं रहना है। नहीं दिव्या, मैं तुम्हें किसी बंधन में नहीं रखूंगा। जो तुम्हारे सपने वही मेरे सपने। मैं हर समय हर मोड़ पर तुम्हारा साथ दूंगा। दिव्या को ये बात हमेशा याद रहती थी कि उसमें क्या कमी है, फिर क्यों किसी को झूठे दिलासे देकर किसी की ज़िंदगी बर्बाद करना। वो खुद एक अनाथ आश्रम से जुड़ी थी और उससे जो बन पड़ता दूसरों की मदद के लिए वो करती। उतने में सभी दोस्त भी आ गए, खूब गप्पे मारने लगे, एक दूसरे के टच में रहने के लिए कहते, लेकिन निखिल केवल दिव्या को ही देखे जा रहा था, मानो उसे अपनी आंखों में समा रहा हो। निकलते समय दिव्या से हाथ मिलाया तो उसकी आंखें भर आई थी। वो अपनी बाइक लेने गया। दिव्या भी उसी की तरफ देख रही थी। पलटकर दिव्या ने झट से अपने आंसू पोंछे। तो क्या करती, कोई रास्ता ही नहीं था उसके पास। शाम को वो घर आ जाती है। दूसरे दिन उसका एलएलबी का रिजल्ट आता है। उत्तम मार्क्स से वो पास हो जाती है। उसने वकालत के साथ साथ आगे की पढ़ाई जारी रखने का फैसला किया, लेकिन माँ बाप को उसकी शादी की चिंता लगी रहती।
वो कहती, आप ही बताओ, मुझमें जो कमी है उसे जानकर कौन मुझसे शादी करेगा, और मैं किसी को फंसाकर शादी नहीं करना चाहती। तब माँ बोली, अरे कोई तो होगा जो तुम्हें बिल्कुल वैसे ही अपनाएगा जैसी तुम हो, और बच्चा गोद भी तो लिया जा सकता है। इस पर दिव्या कहती है कि मुझे शादी करनी ही नहीं। ये सुनकर माँ कहती है कि ये फैसला सही नहीं है बेटा। सोचूंगी माँ, अगर वैसा कोई मिला तो। इतना बोलकर दिव्या अपने कमरे में चली गई। दूसरे दिन दिव्या को लड़के वाले देखने आने वाले थे। लड़का दिव्या की मौसी का कोई रिश्तेदार था, पर माँ उसे सच तो बताना पड़ेगा ना। हाँ बेटा, पहले तुम ऑफिस से घर तो आओ। दिव्या आज जल्दी घर पर आ गई, हाथ मुंह धोकर तैयार होने लगी। आखिर वो भी तो इंसान है, उसके भी तो कुछ भावनाएं हैं, उसे भी तो लगता होगा ना कि कोई हो जो दिल से प्यार करे, अपना हक जताए, और ऐसा सभी को लगता है क्योंकि ये प्राकृतिक है। अपने सुख दुख में हमेशा अपने साथ खड़ा हो। दिव्या आज बहुत ही सुंदर लग रही थी। उसने गुलाबी रंग की साड़ी पहनी थी और मैचिंग चूड़ियाँ। उन चूड़ियों को देखकर उसे निखिल की याद आ गई। उतने में ही माँ ने आवाज़ लगाई। दिव्या तुरंत किचन में आ पहुंची, अपनी भावनाओं को दबाते हुए। उतने में लड़के वाले भी आ जाते हैं। उसके माँ बाप और एक छोटा भाई। माँ ने सभी को पानी दिया और दिव्या को आवाज़ लगाई। दिव्या एक कुर्सी पर आकर बैठ गई। लड़के वालों ने काफ़ी सवाल किए और दिव्या ने बहुत ही अच्छे तरीके से सभी सवालों का जवाब दिया। उन्हें दिव्या बहुत पसंद आई। लड़के के पापा कुछ कहने ही वाले थे कि दिव्या बोल पड़ी, मुझे आप लोगों से कुछ कहना है, पहले मेरी बात समझ लें, फिर आप निर्णय लेना कि हाँ कहनी है या ना। लड़के वाले सोच में पड़ गए कि आखिर बात क्या है। दिव्या बोली, मैं एक पढ़ी लिखी लड़की हूँ, नौकरी भी करती हूँ, अच्छा कमाती भी हूँ, घर का काम भी अच्छे से कर लेती हूँ, पर मुझ में एक कमी है, मुझे जन्म से ही गर्भाशय नहीं है। लड़का ये सुनकर सुन रह गया और उसकी माँ बोली, मतलब तुम्हें पीरियड्स आए ही नहीं? हाँ, मुझे पीरियड्स आए ही नहीं, मैं कभी माँ नहीं बन सकती। अगर इतना सब कुछ जानते हुए भी आप लोगों की हाँ है तो मैं तैयार हूँ इस शादी के लिए। थोड़ी देर के लिए तो सब शांत हो गए। उतने में लड़का उठा और बोला, मैं तैयार हूँ तुमसे शादी करने के लिए। उसकी माँ बोली, तुम्हारा दिमाग तो ठिकाने पर है, तुम्हें पता भी है तुम क्या बोल रहे हो, ऐसा करके तुम्हें कभी खुद का बच्चा नहीं होगा। हाँ तो क्या हुआ माँ, और जिन्हें शादी करके बच्चा नहीं होता उनका क्या, वो भी तो गोद लेते हैं ना बच्चा। और यहाँ तो दिव्या ने हमसे कुछ भी छुपाया नहीं। उसकी माँ बोली, तेरा दिमाग खराब हो गया है, सिर्फ लड़की की सुंदरता नहीं देखी जाती, अपने खानदान को वारिस भी तो चाहिए ना, एक तो बच्चा होना ही चाहिए खुद का।
उतने में दिव्या बोली, देखिए, आप मेरे ही घर में मेरा अपमान कर रही हैं। आपको शादी नहीं करनी, वही बात ख़त्म। और मैं भी तो ये पूछ सकती हूँ ना कि इसका स्पर्म काउंट कितना है। हे भगवान, कितनी बेशरम है ये लड़की। ऐसी लड़की से तो राम बचाए। और वो लोग वहाँ से चले गए। ये क्या तरीका होता है बात करने का? दिव्या की माँ ने दिव्या से कहा। ये सुनकर दिव्या के पापा बोल पड़े, क्या गलत कहा उसने? अगर लड़का सवाल पूछ सकता है तो एक लड़की को भी उतना ही हक है सवाल करने का। अपनी लड़की में कोई कमी नहीं है और जो भगवान ने दिया ही नहीं है उसके बारे में क्यों इतना सोचना? और जो लड़का मेरी बेटी को इसी कमी के साथ अपनाएगा, मैं उसी से अपनी बेटी की शादी करूंगा। ये सुनकर दिव्या अपने पापा के गले लग गई और रोने लगी। चिंता मत करो बेटा, भगवान ने तुम्हारे लिए भी किसी न किसी को बनाया होगा और सही समय आने पर वो तुम्हें ज़रूर मिलेगा। दिन ऐसे ही बीतते चले गए। दिव्या अपनी पढ़ाई और करियर में व्यस्त हो गई। एक दिन दिव्या के पापा अपने दोस्त मोहन से दिव्या के बारे में बात कर रहे थे और बात करते करते उनके मुंह से दिव्या की कमी के बारे में भी निकल गया। तब मोहन जी बोले, तुम चिंता मत करो, मेरा बेटा करेगा दिव्या से शादी। ये सुनकर दिव्या के पापा बड़े ही आश्चर्यचकित हुए। उन्होंने कहा, अरे ऐसा कैसे हो सकता है और भाभी भी इस रिश्ते को नहीं मानेंगी। मोहन जी बोले, तुम चिंता मत करो, मेरा बेटा इतना संकीर्ण विचारों का नहीं है और मेरी पत्नी एक एनजीओ चलाती है, वो इन सारी बातों को नहीं मानती। दिव्या के पापा ने घर आकर दिव्या को और उसकी माँ को सारी बातें बताईं। दिव्या बोली, पापा आपने सही से सब कुछ ठीक से बताया है ना? पिछली बार की तरह तो नहीं होगा ना? तुम चिंता मत करो बेटा, ऐसा कुछ भी नहीं होगा। वो लोग शुक्रवार को आने वाले हैं। शुक्रवार का दिन भी आ गया। मोहन जी अपनी पत्नी और बेटे निखिल के साथ दिव्या के यहाँ पहुँचे। दोनों दोस्तों ने अपने अपने परिवार का एक दूसरे से परिचय कराया। मोहन जी की पत्नी ने लड़की को बाहर बुलाने को कहा। दिव्या की माँ ने दिव्या को आवाज़ लगाई और दिव्या सभी के लिए नाश्ता लेकर आई। दिव्या को देखकर निखिल बोला, दिव्या ये तुम्हारा घर है? हाँ निखिल, तुम दोनों एक दूसरे को पहचानते हो, चलो अच्छा है। फिर मोहन जी बोले, हाँ पापा, दिव्या और मैं एक साथ लॉ की प्रैक्टिस करते थे। हम दोनों बहुत ही अच्छे दोस्त हुआ करते थे। फिर तो दिव्या को कुछ पूछने की ज़रूरत ही नहीं। अब बस तुम दोनों के विचार क्या हैं ये पता चल जाए, निखिल की माँ ने कहा। दिव्या के पापा बोले, एक काम करो। दिव्या के पापा बोले, एक काम करो, तुम दोनों दिव्या के कमरे में बैठकर बात कर लो। दोनों दिव्या के कमरे में चले गए। दोनों बेड पर बैठ गए। दिव्या ने कहा, निखिल क्या तुम्हें मेरे बारे में सब कुछ मालूम है? निखिल ने दिव्या का हाथ अपने हाथों में लिया और कहा, दिव्या बस इतनी सी बात के लिए तुमने मुझे ना कहा, एक बार कहकर तो देखती। तुम जैसी हो मुझे स्वीकार हो, क्योंकि मैं तुमसे सच्चा प्यार करता हूँ। और देखो ना, किस्मत ने भी हमें फिर से मिला दिया है। पर क्या तुम्हें ये रिश्ता मंजूर है? तुम मुझे आज भी उतनी ही पसंद हो जितनी उस वक्त पसंद थी।
मम्मी पापा का मान रखने के लिए मैं लड़की देखने के लिए आया और देखो सामने तुम थी। अगर मेरी किसी और लड़की से शादी भी हुई होती तब भी मेरा पहला प्यार तुम ही रहती दिव्या। ये सुनकर दिव्या बोली, निखिल इतना प्यार करते हो मुझसे? हाँ दिव्या, बोलो जीवन भर साथ दोगी मेरा? बाहर सभी उनके जवाब का इंतज़ार कर रहे थे। हाँ निखिल, मैं तैयार हूँ तुम्हारा साथ देने के लिए, पर तुम्हें ये मालूम है ना कि मैं कभी माँ नहीं बन सकती। ये सुनकर निखिल बोला, ऐसा मत बोलो दिव्या, किसी अनाथ बच्चे को हम गोद भी तो ले सकते हैं ना, और अगर हमारी शादी हुई होती और पता चलता कि मुझ में कुछ कमी है तब तुम क्या करती? लड़की होने का मतलब ये नहीं कि सभी दोष तुम्हारा ही है, और मैं ऐसी ओझी मानसिकता वाला नहीं हूँ, ये तुम्हें भी पता है। थैंक यू निखिल। और वो निखिल के गले लग गई, पागल कहीं की। चलो सब बाहर इंतज़ार कर रहे हैं। दोनों बाहर आए। उनके चेहरे की मुस्कुराहट देखकर सभी समझ गए कि दोनों की हाँ है। दोनों की कुछ ही दिनों में शादी हो गई और दोनों ने एक बहुत ही प्यारी बच्ची को गोद लिया। निखिल और दिव्या एनजीओ चलाने के साथ साथ नौकरी भी करते हैं। दिव्या आज एक बच्चे की नहीं, एनजीओ की सभी बच्चों की माँ बन गई है। एक बच्चे को जन्म देना ही बस मातृत्व नहीं होता, अनाथ बच्चों की माँ बनना, उन्हें अपनी ममता से पालना, उन्हें संभालना भी मातृत्व होता है। दोस्तों, उम्मीद करती हूँ आज की कहानी आपको पसंद आई होगी। कहानी पसंद आई है तो वीडियो को लाइक करें, चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें और हाँ, नोटिफिकेशन बेल को ज़रूर दबाएं ताकि अगली अपडेट सबसे पहले आपको मिले।